Hello friends, welcome and welcome back to our channel Creative Life. आज की वीडियो में मैं class 7 Lesson8,महात्मा गांधी chapter की जो exercise है, full exercise को कंप्लीट कराऊंगी। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट है comprehension questions. Answer the following questions. नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जिसमें से क्वेश्चन नंबर ए है what was Gandhi ji's full name. Gandhi ji का पूरा नाम क्या था? तो इसका आंसर है Gandhi ji's full name was Mohandas Karamchand Gandhi. Gandhi ji का पूरा नाम मोहनदास करमचंद्र गांधी था। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। When and where was Gandhi ji born? कब और कहाँ गांधी जी पैदा हुए थे? तो इसका आंसर है Gandhi ji was born on second October 1869 at Porbandar in Kathiawar, Gujarat. Gandhi ji 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर में गुजरात के काठियावाड़ में पैदा हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number C, write the main qualities of Gandhi ji's character. Gandhi ji के चरित्र की मुख्य गुण क्या है या मुख्य विशेषता क्या है? गांधी जी के चरित्र की मुख्य विशेषता लिखिए। क्वेश्चन का ये अर्थ है। आंसर है इसका the main qualities of Gandhi ji's character was his honesty, truthfulness, life of a common man, saintly life, principles of non violence etc. Gandhi ji के चरित्र की मुख्य विशेषता उनकी ईमानदारी, सत्यवादिता, सामान्य जीवन, सामान्य व्यक्ति का जीवन, उनका, उनका जो साध-, साधु टाइप में जो जीवन था वो, और अहिंसा का उनका सिद्धांत इत्यादि जो हैं, ये सब उनके चरित्र की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Why was Gandhi ji restless? Gandhi ji बेचैन क्यों थे? इसका आंसर है Gandhi ji was restless to see his countryman suffering under the foreign rule. Gandhi ji, Gandhi ji अपने देशवासियों को विदेशी शासन के अधीन कष्ट सहते हुए देखकर बेचैन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question E, whose story inspired Gandhi ji to serve his parents?
किसकी कहानी किसकी कहानी गांधी, किसकी कहानी गांधी जी को प्रेरित करती है अपने माता पिता की सेवा करने के लिए? मीन्स किसकी कहानी गांधी जी को उनके माता पिता की सेवा करने के लिए प्रेरित किया? तो इसका आंसर है the story of Shravan Kumar inspired Gandhi ji to serve his parents. Shravan Kumar की कहानी उनको उनके उनके माता पिता की सेवा करने के लिए प्रेरित किया। इसका आंसर ये है। Next, why do we call Gandhi ji as father of nation? हम गांधी जी को राष्ट्रपिता क्यों कहते हैं? इसका आंसर है for his great contribution to the country we call Gandhi ji as father of nation. तो इसका आंसर है देश के प्रति उनके महान योगदान या भूमिका के लिए हम हम उन्हें राष्ट्रपिता कहते हैं। तो इसका आंसर ये हुआ। Next question, who assassinated Gandhi ji and when? तो बच्चों यहाँ पे एसेसिनेटेड जो है इसका जो अर्थ होता है राजनैतिक हत्या या हत्या। तो इसका जो पूरा अर्थ हुआ गांधी जी गांधी जी को कौन मारा या कौन उनकी राजनैतिक हत्या की और कब? तो इसका आंसर है Nathuram Godse. Nathuram Godse assassinated Gandhi ji on thirteenth January 1948। Nathuram Godse 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की हत्या की। आगे बढ़ते हैं। Second question, write T for true statements and F for false statements. यहाँ सत्य कथन के लिए टी लिखना है और जो फॉल्स स्टेटमेंट है उनके लिए एफ लिखना है यहाँ बॉक्स में। Question number A, Mahatma Gandhi was born on second November 1869। Mahatma Gandhi 2 नवंबर अठारह सौ उनहत्तर को पैदा हुए थे। तो ये गलत है, 2 नवंबर नहीं, यहाँ पे 2 अक्टूबर है, तो ये गलत है। गलत के लिए, फॉल्स के लिए यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पर एफ, फॉल्स के लिए एफ लिखना है। Next question, his mother's name was Shantibai. उनकी माता का नाम शांतिबाई था, तो ये भी गलत है, फॉल्स है। उनकी माता का नाम शांतिबाई नहीं, पुतलीबाई था। तो यहाँ पर क्या लिखना है बच्चों, F. Next question, he was honest and truthful since his childhood. वह अपने बचपन से ही ईमानदार और सत्यवादी थे। तो ये बिल्कुल सही है, ये ट्रू है। ट्रू के लिए यहाँ पर क्या लिखना है? T. Next D, thirteenth January is celebrated as Martyrs Day in India. Martyrs Day means होता है शहीद दिवस। भारत में तीस जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा? टी। ओके, आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं। Word power. Write the opposites of the following words. नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। तो यहाँ पर है ऑनेस्ट। ऑनेस्ट मीन्स होता है ईमानदार। ऑनेस्ट का विलोम शब्द क्या होगा? डिसऑनेस्ट। डिसऑनेस्ट मीन्स होता है बेईमान। नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड है पुअर। पुअर मीन्स होता है गरीब। गरीब का क्या होगा? धनी, rich. Next question justice. Justice means होता है न्याय। तो जस्टिस का विलोम क्या होगा? इनजस्टिस। इनजस्टिस मीन्स होता है अन्याय। हैप्पीनेस। हैप्पीनेस मीन्स क्या होता है? प्रसन्नता। तो प्रसन्नता क्या क्या होगा? हैप्पीनेस का अनहैप्पीनेस होगा। काइंड का मीन्स क्या होता है? दयालु। काइंड का विलोम क्या होगा? Cruel. Next equal. Equal means होता है समान। तो इक्वल का विलोम क्या होगा? अनइक्वल, असमान। डार्क का, डार्क मीन्स होता है अंधेरा। तो डार्क का विलोम क्या होगा? लाइट, प्रकाश। निसेसरी। निसेसरी मीन्स क्या होता है? जरूरत। तो निसेसरी का विलोम होगा अननेसेसरी। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। लैंग्वेज प्रैक्टिस में फर्स्ट है match the suffix with the root word word to make a new word. इसमें सफिक्स जो नीचे वर्ड दिए गए हैं उसमें सफिक्स जोड़ना है। सफिक्स का मतलब होता है प्रत्यय। हिंदी में या संस्कृत में जो हम प्रत्यय बोलते हैं उसको उसको इंग्लिश में हम सफिक्स बोलते हैं। जो सफिक्स वर्ड्स होते हैं वो वर्ड के लास्ट में जुड़ते हैं। जैसे देखिए एक करके यहाँ पे बताया गया है ट्रुथ। ट्रुथ में, ट्रुथ के लास्ट में जब हम फुल जोड़ेंगे तो क्या होगा? वो ट्रुथफुल होगा। ट्रुथफुल मीन्स होता है सत्यवादिता। इसको जोड़ने के बाद एक अलग अर्थ निकलता है। जैसे चाइल्डहुड, चाइल्डहुड, चाइल्ड, जैसे चाइल्ड है, चाइल्ड को हम जोड़ेंगे हुड से तो क्या हुआ? चाइल्डहुड। चाइल्डहुड मीन्स होता है बचपना।
रेस्ट, रेस्ट को जोड़ेंगे हम लेस से। आप लोगों के बुक में सब दिया हुआ है। रेस्ट, रेस्टलेस, रेस्टलेस मीन्स क्या होता है? बेचैन। अब दिया है गवर्न, गवर्न को जोड़ेंगे हम मेंट से, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट मीन्स क्या होता है? सरकार। किंग, किंग को हम जोड़ेंगे डम से, तो किंगडम, किंगडम मीन्स क्या होता है? राज्य। इसी तरह जो सफिक्स वर्ड्स होते हैं वर्ड में जुड़ करके एक वर्ड का, एक अलग वर्ड का निर्माण करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं two, using the table frame questions write the suitable yes और नो आंसर्स बिलो देम। नीचे दिए गए जो टेबल वर्ड्स हैं, जो टेबल में फ्रेम में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उसमें एस या नो सब उसमें दिया गया है, उसमें क्वेश्चन बनाना है और उसके आंसर उसी में से देना है। तो आइए देख लेते हैं। Does a bird fly, does a bird fly, क्या एक पक्षी उड़ता है? एस, it, it does, हाँ हाँ यह उड़ सकता है, मतलब उड़ता है। ओके नेक्स्ट, अब यहाँ पे वर्ड्स दिया गया है तो हम यहाँ पर डू का यूज करेंगे, क्योंकि जो सिंगुलर सब्जेक्ट्स होते हैं कर्ता एक वचन के साथ डज यूज होता है, जो कर्ता बहुवचन होता है उसके साथ do use होता है। यहाँ पे वन वर्ड, ए वर्ड की बात हो रही है, एक पक्षी की बात हो रही है, इसलिए हमने यहाँ पर डज का यूज किया था। यहाँ पर हमने डज का यूज किया था। अब यहाँ वर्ड्स दिया गया है, बर्ड्स दिया गया है, तो इसलिए हमने बर्ड्स मीन्स होता है बहुत सारे पक्षियों की बात की जा रही है, तो यहाँ पे हम डू का यूज करेंगे। Do birds fly, क्या पक्षियाँ उड़ती हैं? तो इसका अर्थ होगा yes, yes they do, yes they do, हाँ वे उड़ते हैं। तो यहाँ, यहाँ, यहाँ पर ए, ए वर्ड के लिए हम सिंगुलर यूज किए थे, बट यहाँ पर प्लूरल है तो इसलिए हम प्लूरल का यूज किए हैं। दे, they do मतलब वे उड़ते हैं। ओके नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ एक कैट, एक बिल्ली की बात हो रही है, तो यहाँ पे हम डज का यूज करेंगे। ए कैट फ्लाई, क्या ए बिल्ली उड़ती है या एक बिल्ली उड़ती है? तो बिल्लियाँ तो उड़ती नहीं हैं, तो एस में से, एस में से हम आंसर देंगे नहीं, तो यहाँ पे हम नो में आंसर देंगे। नो it does not, नहीं यह नहीं उड़ती हैं। ओके नेक्स्ट देख लेते हैं। कैट्स, कैट्स जो है वो प्लूरल फॉर्म में है, तो कैट्स के लिए हम डू का यूज करेंगे। Do cats fly, क्या बिल्लियाँ उड़ती हैं? नो, No they do not, नहीं वे नहीं उड़ती हैं। ऐसे ही फ्रॉग का भी देख लेते हैं। फ्रॉग ए फ्रॉग है, ए फ्रॉग मीन्स यह सिंगुलर फॉर्म में है तो हम डज का यूज करेंगे। डज ए फ्रॉग फ्लाई, क्या मेढक उड़ते हैं? No, no it does not, नहीं यह नहीं उड़ते हैं। ओके, अब फ्रॉक्स है यहाँ पर। Do frogs, do frogs fly, क्या मेढकें उड़ते हैं? तो यहाँ पे नो में आंसर देना है, no they do not. I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, आप, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो आप लोगों के लिए थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।